Hello student, good morning. देखिए स्टूडेंट, आज हम करेंगे class tenth subject math exercise आपकी 9.1 NCERT बुक आपकी। अब इसका देखिए आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, सेवन से स्टार्ट करेंगे। ये जो सेवन क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है इसमें, from a point on the ground, कि हमारे पास क्या है, ये ग्राउंड है, ठीक है, इसमें कहीं भी एक पॉइंट है, ये मैंने वो पॉइंट यहाँ पे ले लिया। इसमें the angle of elevation of the bottom and top of the tower fix at the top of a 20 metre high building. इसमें ये कह रहा है कि 20 मीटर ऊंची एक बिल्डिंग है, इसके ऊपर एक टावर है अभी, ठीक है, ये बिल्डिंग हो गई, ये हमारा टावर हो गया। अब इसमें ये कह रहा है देखो, angle of elevation of the bottom and top of the tower, tower के बॉटम से और टावर के टॉप से एंगल कितने का है, 45 का और 60 का। बॉटम से तो हमारा कितना हो गया ये 45, ये हमारा ग्राउंड हो गया, और इसके जो टावर है उसके जो टॉप से है जो एंगल है वो कितने का है इसमें, 60 का। Calculate the height of the tower, हमने क्या निकालनी है, टावर की हाइट निकालनी है, ठीक है। ये हमारे पास टावर हो गया इधर, और हमारी जो बिल्डिंग है वो इसकी जो हाइट है वो कितनी है, 20 मीटर है अभी। ये जो हाइट है वो हमारी कितनी आ गई बिल्डिंग की, 20 मीटर। हमें निकालनी क्या है, टावर की हाइट फाइंड करनी है इसमें। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे दो ट्रायंगल है, एक तो ट्रायंगल हमारी होगी A B C, second triangle है ए बी डी। ट्रायंगल ऐसी लेंगे जिसमें एंगल एक तो 90 का आ जाए और एक ये एक्यूट एंगल आ जाए, दो एक्यूट एंगल है तो इसमें से एक आ जाए। तो देखिए हमारे पास एंगल ये यहाँ पे है 45, यहाँ पे 90 हो गया, तो ट्रायंगल कौन सी आएगी, ए बी डी आ जाएगी। In triangle A B D, A B D, ये साइड हमने गिवन है, ये हमने मान ली एक्स, तो क्या हो जाएगा B D upon A B ले लेंगे इसको भी, B D upon A B, perpendicular upon base, ये आपने याद करना है, कितना हो जाएगा अभी टेन थीटा, थीटा कितने का है इसमें 45 का, ये टेन कहाँ से आया अभी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले से। फर्स्ट साइन होगा, सेकंड कोस, थर्ड टेन, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस हमारे पास क्या हो गया, टेन हो गया। बी डी क्या है इसमें, बी से डी 20, डिवाइड में ए बी, ए बी हमने क्या ले लिया इसमें भी एक्स, टेन फोर्टी फाइव वन, डिवाइड में वन लगा देंगे। अब क्रॉस मल्टीप्लाई हमारे पास जो एक्स की वैल्यू हो कितनी आ गई, 20 मीटर आ गई। अब सेम ऐसे इसमें हम ले लेंगे अपनी सेकंड ट्रायंगल भी, ठीक है। दूसरी ट्रायंगल कौन सी है, ए बी सी, जो बड़ी ट्रायंगल है इसमें, in triangle A B C. अब इसमें देखिए B C upon A B ले लेंगे भी, B C upon A B is equal to, ये भी परपेंडिकुलर, ये हमारा base, perpendicular by base tan theta, theta हमारा कितना है इसमें भी 60 डिग्री का।
बी सी कितना है, बी से सी यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी है, ये एच है तो ट्वेंटी प्लस एच हो गया अभी, ट्वेंटी प्लस एच डिवाइड में ए बी, ए बी कितना है इसके अंदर x, tan sixty, tan sixty की वैल्यू क्या होती है root three upon one one लगा दिया यहाँ पे, cross multiply twenty plus h is equal to root three x हो जाएगा यहाँ पे ये। एक्स की वैल्यू पुट कर दो इसमें, एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई ट्वेंटी, ट्वेंटी रूट थ्री, यहाँ पे हमने एक्स की वैल्यू पुट कर दी हुई, ट्वेंटी रूट थ्री हो गया ये। अब हमने वैल्यू निकालनी एच की, तो ट्वेंटी को आप उधर लेके जाइए, twenty root three minus twenty, तो हमारे पास जो हाइट है वो कितनी आ गई भी, ट्वेंटी कॉमन आ जाएगा, रूट थ्री माइनस वन इतना मीटर आ गया अभी, ठीक है। ये हमारी क्या आ गई हाइट। आप परफेक्ट वैल्यू निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, कैसे, रूट थ्री की वैल्यू पुट करके भी। रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है one point seven three two, इस वैल्यू को यहाँ पुट कर देंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, हमारे पास क्या आ जाएगी हाइट आ जाएगी वो, या आप इतना भी छोड़ सकते हो इसको, ठीक है। आप देखिए क्वेश्चन नंबर एट, तो वो भी सेम ऐसा ही है। ए स्टैचू 1.6 मीटर टाल, एक स्टैचू है भी, ठीक है, उसकी जो हाइट है वो कितनी है 1.6 मीटर है। अब स्टैचू है तो किसी के ऊपर रखा जाएगा वो भी, स्टैंड किसके ऊपर स्टैंड है, on the top of a pedestal, pedestal के टॉप के ऊपर है अभी। जैसे हमारे पास मान के चले हम, हमारे पास क्या है, ये है पेडस्टल, ठीक है ना, इसके ऊपर क्या है, एक स्टैचू है यहाँ पे ये, ठीक है, ये स्टैचू हो गया यहाँ पे, ये हमारे पास क्या हो गया इधर पेडस्टल हो गया। आगे क्या कह रहा है, from a point on the ground, ground पे कहीं एक पॉइंट हमारे पास यहाँ पे ले लिया हमने point. Angle of elevation of the top of statue, statue के टॉप से जो एंगल है सिक्सटी का, स्टैचू का जो टॉप है वो हमारे पास ये है, और इस पॉइंट तक जो एंगल है वो हमारा कितना है इसमें सिक्सटी डिग्री का भी, ठीक है। And from the same point, इसी पॉइंट पर angle of elevation of the top of the pedestal, अब पेडस्टल हमारे पास ये है, इसके टॉप से जो एंगल है वो कितने का है फोर्टी फाइव का है, सेम पॉइंट, ये एंगल कितने का हो गया इसमें फोर्टी फाइव, कंप्लीट एंगल सिक्सटी का और ये एंगल हमारा फोर्टी फाइव हो गया। Find the height of the pedestal, जो पेडस्टल है उसकी हाइट निकालनी है अभी, ठीक है, और जो स्टैचू है उसकी हाइट कितनी है वन पॉइंट सिक्स मीटर, ये हाइट गिवन है इसकी। तो इसमें हमारे पास सेम वही है, दो ट्रायंगल बनेगी, दोनों को सिंप्लीफाई कर देंगे। देखिए अभी दो ट्रायंगल हमारी कौन कौन सी है इसमें, A B C A B D, in triangle A B C A B D, दो ट्रायंगल ले ली। सबसे पहले A B C, A B C, B C upon में ए बी, ये हमने मान ली यहाँ पे एक्स, परपेंडिकुलर बाय बेस कितना हो जाएगा अभी टेन थीटा कितना है इसमें फोर्टी फाइव, वैल्यू पुट कर दो इसके अंदर। बी सी हमारा कितना है इसमें, हाइट है ये निकालनी है इसमें भी, जो ए बी है वो हमारे पास कितना है x, tan forty five one, cross multiply कर देंगे, जो हाइट है वो हमारी कितनी आ जाएगी इसमें एक्स आ जाएगी। ऐसे हमारे पास जो सेकंड ट्रायंगल है ए बी डी, अब ये लेके चलेंगे इसमें भी। ए बी डी में क्या हो जाएगा देखिए, ए बी डी में B D upon A B, B D upon A B perpendicular by base कितना हो गया अभी ये टेन थीटा कितने का है सिक्सटी का, बी डी हमारा कितना है बी से डी देखिए complete H plus one point six, H में वन पॉइंट सिक्स प्लस करेंगे तभी तो हमारे पास कंप्लीट आएगा। देखिए एच में वन पॉइंट सिक्स प्लस करेंगे, ठीक है, एच में वन पॉइंट सिक्स प्लस करेंगे तो हमारे पास पूरी हाइट आ जाएगी। उसके बाद क्या है जो ए बी है वो हमारा कितना है इसमें एक्स, टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है root three, cross multiply H plus one point six is equal to root three X, H को आप इधर शिफ्ट करिए, one point six is equal to root three X minus H, ठीक है। उसके बाद जो एच की वैल्यू है, एक्स की वैल्यू क्या है एच है, यहाँ पे एक्स की जगह आप एच पुट कर दीजिए क्योंकि हमने हाइट निकालनी है तो हमने एच की फॉर्म में ही बना दिया इसमें, ठीक है। ये कॉमन आउट एच आ जाएगा, यहाँ बचेगा रूट थ्री माइनस वन। अब जो ये वैल्यू वो डिवाइड में आ जाएगी, यहाँ पे कर देते हैं देखिए अभी जो रूट थ्री माइनस वन है वो डिवाइड में आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं इसमें भी रेशनलाइज, क्योंकि नीचे हमारे पास क्या आ गया रूट की फॉर्म में आ गया, तो हम क्या करेंगे इसमें रेशनलाइज कर देंगे इसका। यहाँ पे माइनस है तो हमारा क्या हो जाएगा अभी प्लस हो जाएगा, root three plus one, root three plus one, ये हमारी क्या आ जाएगी हाइट, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, तो सेम लिख देंगे one point six root three plus one divide में A minus B A plus B, देखिए A minus B A plus B क्या होगा अभी ये A square minus B square, ये आइडेंटिटी आपने याद रखनी है अभी। तो यहाँ पे देखिए ये, ये देखिए A minus B A plus B, A square minus B square कितना हो जाएगा अभी one point six root three plus one divide में टू से root cancel, three minus one कितना बचेगा यहाँ पे टू बचेगा, one point six root three plus one upon में टू, थ्री में से वन माइनस करेंगे टू बचेगा, टू से कैंसिल टू एट, जब तो हमारे पास जो आंसर वो कितना आ गया अभी जीरो पॉइंट एट root three plus one इतना मीटर। ये हमारे पास क्या आ गया, इसकी हाइट आ गई किसकी भी, पेडस्टल की। पेडस्टल मीन्स ये देखो, ये है पेडस्टल, इसके ऊपर स्टैचू रखा गया है ये, ठीक है ना। तो इसकी जो हाइट है वो हमारे पास कितनी आ गई, zero point three, sorry zero point eight root three plus one metre. तो ये आपका आंसर होगा इसमें। तो देखिए आज हमने दो क्वेश्चन किए हैं, सेवन्थ और एट्थ, दोनों क्वेश्चन आपको समझ में अच्छे से आ गए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, क्वेश्चन समझने आए तो आप डिसलाइक करिए, ठीक है। और जिस स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, जिससे कि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और सारे क्वेश्चन आपको ऐसे ही ईजी लैंग्वेज में, ईजी स्टेप से ईजी ही करवाए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, टेक केयर।